हेलो स्टूदेंट्स, चाइल्ड साइकोलोजी के इस थर्ड लेक्चर में आप सभी का स्वागत है कल हमने डवलब्मेंट को समझा था और डवलब्मेंट क्या होता है और इससे रिलेटेड जो भी कोश्चन हो सकते थे वो सारी चीज़े हमने देखा था आज हम देखेंगे डवलब्मेंट को प्रभावित करने वाले कारक ऐसे कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो हमारे डवलब्मेंट को बच्चे के विकास को प्रभावित करते हैं या उन पर अपना एफट डालते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं यहां तक हमारा हो गया था कि वृद्धी के बारे में क्या सहीं नहीं है हमें सहीं नहीं बताना था तो वृद्धी क्या होता है जो आपका ग्रोथ होता है जो वृद्धी होता है तो सबसे पहली बात कि वृद्धी आपके साररिक विकास से सिर्फ क्या होता है connected होता है जबकि development या विकास होता है वो संपून तत्वों की बात करता है और विध्धी विकास का ही एक पार्ट है ये आपका development है और विध्धी आपका एक छोटा सा पार्ट है विध्धी में हम क्या देखते हैं सारे एक विकास कोई समझते हैं क्योंकि वृद्धी एक वक्त के बाद रुख जाती है तो इसे इसमें हमें क्या देखना था सही और गलत कथन को समझना था इसमें आप से पूछा है कि इसमें से कौन सा कथन है जो नहीं है ये हम कल देख चुके थे एक बार हम फिर देखेंगे कि जो अभी वृद्धी होती है जो आपका ग्रोथ होता है वो क्या फीजिकल होता है बिलकुल हाँ जो ग्रोथ होता है वो फीजिकल होता है वो सारे विकास से संबंदित होता है तो बिलकुल वृद्धी जो होती है, आपका जो growth होता है, वो मात्रात्मक होता है, क्या हम वृद्धी को नाप सकते हैं, बिलकुल नाप सकते हैं, आपका height, आपका weight, क्योंकि हम तौलते हैं, अपना वजन किसी चीज में देखते हैं, अपना height इंच में देखते हैं, तो यह सारी चीज़ो होती है मातरात्मक होती है quantity में होती है और चौथा option है आपका जो growth होता है अभी वृद्धी होती है वो क्या होती है जीवन परियन चलने वाली प्रक्रिया है तो यह बिल्कुल गलत बात है मैंने आपको बता है कि growth होता है वो एक समय के बाद रुप जाता है आपका जो development होता ह है वो जीवन परियन चलने वाली प्रक्रिया होती है तो यहां तक हम देख चुके थे हम बढ़ते हैं आखे की ओर चलिए हम आज देखेंगे factors affecting development कौन-कौन से कारक हैं कौन-कौन से ऐसे factors हैं जो आपकी development को affect करते हैं ऐसे कौन-कौन से कारक हैं जो हमारे development को क्या करते हैं affect करते हैं तो सबसे पहले ऐसे बहुत सारे कारक हैं जो आपके विकास को आपके development को क्या करते हैं प्रभावित करते हैं सबसे पहले environment आपका जो वातावरण है वो क्या करता है हमारे development को या एक बच्चे के development को क्या करता प्रभावित करता है, कैसे प्रभावित करता है, बच्चा जिस परिवेस में रहेगा, जिस परियावरन में रहेगा, जिस इन्वार्मेंट में रहेगा, वहां से चीजों को क्या करेगा, अरजित करेगा, ग्रहन करेगा, उनसे सीखेगा, अगर कोई बच्चा ऐसे इन्वार् देखता है और negative चीजों से घिरा होता है तो भच्चे पर इसका क्या करता है निगेटीविती दिखता है उसको निगेटीव एंपक्त पड़ता है तो यह क्या है हमारा पहले हम समझेंगे कि क्या effect करता है सबसे पहला आपका environment environement इस पर अपना affect ढालता है तो यह हो गया चलिए आगे बढ़ते हैं सबसे पहला point हो गया environment देखी exam में पूछता है और जैसे हमारा topic complete होगा इससे जो भी question बनेंगे हम देखते जाएंगे topic with question करते जाएंगे इससे आपको जो concept होगा वो clear होते जाएगा तो सबसे पहला effect किस पह बढ़ता है आपके environment का रोल होता है चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरा आपका अनुवान सिक्ता देखी अनुवान सिक्ता कैसे effect cut करता है हम क्या होते हैं माता-पिता पर जाते हैं हमारा जो गुड होता है अनुवान सिक्ता का गुड माता-पिता पर हम जाते हैं कभी-कभी क्या होता है, जो माता-पिता से जो बीमारिया होती, वो भी बच्चों में देखने को मिलता है, जिसके कारण विकास जो होता है, उससे प्रभावित होता है, कभी-कभी हमें खून की कमी जो बच्चों में देखने को मिलती है, वो पैरेंट से भी चल कर आती है, बह सबसे पहले हमने देखा environment का कि बच्चा जिस परिवेश में रहेगा, जिस वातवरन में रहेगा, वहां से वो चीजों को सीखेगा, दूसरा आपका अनुवान सिखता, इसके अलावा आपके लिए एक additional information भी है, जो आपके और आपके दोस्तों के लिए important भी हो सकता है, चुकि आप सभी जानते हैं, आप सभी को विदित है कि हमारा hostel warden का exam कभी भी conduct कराया जा सकता है, इसी चीज़ को ध्यान में रखत वे हमारा competition community आपके छात्रवास अधिक्चक का नया बैच प्रारम कर चुका है, ये नया बैच आपको गांधी चौक और मंगला चौक दोनों में ही म परकार महिला परविच्छक का भी विकेंसी देखने को मिल सकता है, इसकी पोस्ट भी आ चुकी है और कभी भी इसका exam conduct कराया जा सकता है, तो exam को बहतरीन और सुनिश्चित करने के लिए महिला परविच्छक का भी आप बैच जोईन कर सकते हैं, जो 27 जून से start हो चुका है, यह आपको गांधी चौक और मंगला चौक में भी मिलेगा, साथ ही जैसा कि मैंने बताया आपको यह जो इसका mode होगा, वो online, offline दोनों mode में होगा, आप दोनों में ही इसको पर सकते हैं, और चीज है हमारा test series भी प्रारम हो चुका है, आप पहले इधर ध्यान दिजेगा, जो start हो चुका है, online, offline दोनों ही mode में हो चुका है, जिसकी fees बहुत ही कम रखी गई है, मात्र 200 रुपए में आप होस्टल वाडन का complete test series कर सकते हैं, और offline में आप मात्र 400 रुपए में पूरा complete test series जोईन कर सकते हैं, चली, देखते चलेंगे, क्योंकि इससे आपके question बनेंगे, तीसरा point क्या है, पोसक तत्व, पहले क्या प्रभावित करता है, पहले हमने environment देखा, यह मुख्य कारक है जो हमारे विकास को क्या करते हैं, प्रभावित करते हैं, उसके बाद हमने देखा अनुवान सिक्ता, और तीसरा है आपका पोसक तत्व, पोसक तत्व कैसे करते हैं, जितने भी development है, जितने भी विकास है, वो विकास जो है कहीं न कहीं, आपके सबसे जो main जो कड़ी है, वो क्या है, आपका सारेक विकास है, अब सारेक विकास ऐसे समझेंगे, कि देखिए, माल लीज़े, ये एक छोटा बच्चा, हम इस बच्चे का एक्जामपल ले रहे हैं, अगर इसे ठीक प्रकार से क्या नहीं दिया जाएगा, पोसक तत्तु नहीं दिया जाएगा, पोसक तत्तु में ऐसा भोजन न दिया जाएगा, जिसमें प्रोटीन, कार्बोह इन सब चीजों की क्या होगी, कमी होगी, तो उसके कारण क्या होगा, इसका सारीक विकास रुख जाएगा, और सारीक विकास अच्छे से नहीं होगा, तो इसका मानसिक विकास भी अच्छे से नहीं होगा, जब मानसिक विकास नहीं होगा, तो ये किसी भी चीजों पर क्या जहना इससे effect होती है, तो एक बात किया जाए, विकास का, तो हमारा जो विकास अगर main है, तो इसमें जो main center में होता है, वो आपका क्या होता है, physical development होता है, आपका सारीक विकास होता है, क्योंकि सारीक विकास से अन्य जो विकास होते हैं, वो connected होते हैं, तो सारीक विकास के लि तो बाकि सारे factors भी होंगे अच्छे, positive way पर क्या होंगे, effect होंगे, तो ये था हमारा तीसरा factor, चीक, तो हमें बच्चों के विकास है तो जो सबसे मतपूर कारक है, वो उनके पोसक तत्व का है, पोसक तत्व का अच्छा होना अनिवारे है, क्योंकि आपका environment तो बच्चों में जो नैतिकता का विकास होता है, बच्चों में जो संग्यनात्मक विकास होता है, उसमें environment का तो important role होता है, बच्चों में अनुवानसिकता का बहुत जादा important role तो होता ही है, लेकिन कैसे, बच्चा आगे कैसे बढ़ेगा, उसका growth कैसे होगा, वो सब किस पे depend करता है, आपक आपके पोसक्त तुपर निर्भर करता है, तो ये बहुत important है, आगे बढ़ते हैं, चलिए, देखिए, जैसे एक topic हुआ, question आ गया, मानव विकास किन दोनों के योगदान का परिणाम है, बिल्कुल, बताइए, होता क्या है, कि जो मानव का विकास होता है न, उसमें अनुवान सिक्ता और परियावरन का बहुत जादा important role होता है, अगर बच्चों में अनुवान सिक्ता का गुर देखा जा रहा है, तो उसके आसपास का जो वातावरन है, वो भी क्या होता है, बहुत important होता है, तो question आप से पूछ रहा है, कि मानव विकास किन दोनों के योगदान का पर यहीं सहीं बात है, समाजी का और सांस्कृतिक कारकों का होता है, लेकिन यह सारे factors बाद में आते हैं, starting में जो important factor होता है वो क्या होता है आपका, once क्रम या अनुवान सिक्ता, once क्रम अनुवान सिक्ता एक ही है, once क्रम एवं वाता वरन का, यह बहुत important होता है, इन में से कोई आपके भले question को modify करेगा, पर question आपके ऐसे ही बनेंगे, आप बस इसे ध्यान पूर्वक करते जाएए, आपका 10 में 10 आने से कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि आपका जो child psychology है वो understanding वाला subject है, अब जितना ज़्यादा इसको समझेंगे, जितना ज़्यादा आप real life में से feel करेंग आपनों note भी करते जाया करिए, कुछ-कुछ चीजे, हर चीज आपको इसमें नहीं मिलेगी, आपकी जो features of development, development की क्या-क्या features हो सकते हैं, तो देखिए, क्या-क्या है, सबसे पहले जो आपका development है, वो क्या है, continue चलने वाला process है, क्या है आपका development, continue process है, first, यह बहुत important है, question आ मैंने आपको starting में ही बताया था, कि जो विकास होता है, जो development होता है, वो सतत चलने वाली प्रक्रिया है, कैसी प्रक्रिया है आपका, सतत चलने वाली प्रक्रिया, सतत प्रक्रिया means क्या होता है, continue चलने वाली या बिना रुके, सतत का मतलब होता है, बिना रुके, जब तक आ गर्भ में अब यहां से बच्चे का डेवलमेंट सुरूख होता है और जैसे बड़ता है बच्च तो एक अवस्था एसी आती है जिसे हम क्या कहते है व्रिधा वस्था कहते हैं व्रिधा वस्था के जब तक बच्चा क्या करते हैं? मृत्यू को प्राप्त करते हैं, मतलब development रुप जाते हैं, तो जब तक बच्चा अपना development क्या होता है? जीवन परियंत, lifetime चलने वाली क्या होती है? प्रोसेस होती है, प्रक्रिया होती है, तो आप देख सकते हैं कि गर्भावस्था या इसे हम क्या कहते हैं? प्रशवपूर अवस्था भी कहते हैं, तो गर्भावस्था या प्रशवपूर अवस्था से प्रारंभ हो कर ये क्या करती है? व्रिधा अवस्था तक चलती है, और जब आप मृत्यू को प्राप्त कर लेंगे, तब निश्चित सी बात है, आपका development आपका अविकास रुख जाएगा, चलिए तो पहली विसेस्ता हो गई, हाँ, और दूसरी चीज, इमेज के द्वारा समझने का प्रयास करेंगे, development सिर्फ और भी चीज़ों, ये कैसे continue चलता है, तो देखेंगे आप बच्चों में क्या देखते हैं, ये सारे गुर देखते हैं, ब देखते हैं, इसे अलावा, बच्चों में आर्धिक विकास भी देखा जा रहा है, इन्वार्मेंट, इन्वार्मेंट के प्रती बच्चा कैसे active है, तो जितने भी आपके लाइफ में जितनी भी चीज़े हो रही हैं, वो कहीं ना कई, किस से connected हैं आपके विकास से connected है, आप इस उम्र में भी जितनी चीजे सीख रहे हैं, उसमें आपका क्या हो रहा है, विकास हो रहा है, तो इस सारे क्या है आपके विकास के features हैं, आप ये देख सकते हैं, इसके अलावा साधी व्या, समाज से बच्चा जोड़ता है, एक उम्र आता है, ये भी क्या है, आपका development का एक प्रकार है, एक भाग है, चली आगे बढ़ते हैं, साथ ही दूसरी विसेस्ता क्या है, हमारे development की दूसरी विसेस्ता ये है, कि हमारा जो development होता है, वो quantitative, quantitative मतलब क्या होता है, ये मात्रात्मक होता है, याद रखिएगा इनको note करते चलिए, कि जो विकास है, वो continue चलने वाली प्रक्रिया है, सतत चलने वाली प्रक्रिया है, दूसरा कि विकास जो होती है, वो quantitative मीन्स मात्रात्मक, विकास क्या होती है, मात्रात्मक और गुड़ात्मक, यहाँ पर qualitative लिखा है, तो इसका मतलब quality का मतलब क्या आपके गुड़ों को धर सारा है तो विकास क्या होती है गुरात्मक होती है अब मात्रात्मक और गुरात्मक कैसी होती है ऐसे समझेगा कि आपका जो लंबाई होता है ना आपका लंबाई आपका उचाई मतलब आपका लेंथ ठीक है आपका हाइट आपका वजन आपका वेट ये सब क्या है मात्रा को दर्शार है लेकिन आप में जो समाजिक गुर हो रहा है एक बच्चों में जो समाजिक गुर हो रहा है जो आप में नैतिक गुर देखा जा रहा है जो आप में सांस्कृतिक ते ओहारों की प्रति जो बच्चे क्या होते हैं आकर्शित होते हैं होली आता ह दिपाव अलियातति इन्थ सब की प्रति क्या हो रहें बच्चे आगर्शित हो रहें तो यह शांस्कृतिक विकास को भी दर्शार है इसके अलवा बच्चे क्या होते है पैसे के प्रति एक उम्र ऐसी आती है जब आप अभी भी आप पढ़ाई कर रहे हैं तो कहीं न कहीं कि गुडात्मक विकास को दर्शा रहे, तो हमारे जो विकास है, वो क्या होता है, quantitative भी होता है, मात्रात्मक भी होता है, और गुडात्मक भी होता है, इसमें दोनों चीजे होती है, इसमें आपका क्या होता है, गुड भी देखा जाता है, और मात्रा भी देखा जाता है, तो ये दूसरी भी सेस्ता हो गई, को ध्यान रखिएगा, ये इमेज के द्वारा समझेंगे, बच्चों में क्या हो रहा है, सारिक विकास, ग्रोथ हो रहा है एक बच्चे का, इसमें बच्चे का क्या हो रहा है, ग्रोथ हो रहा है, ग्रोथ मे आपका height बढ़ना, weight बढ़ना सारीक विकास आपके किसको दरसाता है आपके growth को दरसाता है यह हम देखे थे और आपका जो यह मानसिक विकास मस्तिस का विकास है वो आपको गुड़ को दरसा रहा है कि बच्चे का क्योंकि आप क्या इसे देख सकते हैं, नहीं, तो यह क्या है आपका गुड है, यहाँ पर जो सारी एक विकास है, वो मात्रा को दर्सारा है, लेकिन यहाँ पर जो मानसिक विकास हो रहा है, क्योंकि मानसिक विकास की जरिये ही व्यक्ति क्या होता है, समास से जुरता है, अर्थ से जुरता है, लेगो का विकास होता है, तो इस सारे क्या हैं? गुड हैं, तो दोनों में अंतर समझ में आया, तो विकास क्या होता है हमारा? गुडात्मक भी होता है, मातरात्मक भी होता है, और हमने क्या विसेस्ता देखा था? कि विकास जो होता है, वो continue चलने वाली process होती है, प्रक्रिया होती है चलिए आगे बढ़ते हैं कोस्चन आगे देखिए हमने एक टॉपिक पढ़ा अब तुरंद कोस्चन आगया कैसे कोस्चन बनेंगे देखिएगा मानव विकास है क्या है मानो विकास तो मानो विकास है आपका मातरात्मक भी होता है क्या सिर्फ मानो विकास मातरात्मक होता है हमने पढ़ा कि मानो विकास क्या होता है मातरात्मक और गुड़ात्मक दोनों होता है तो इसमें option A मातरात्मक बिल्कुल सही गुडात्मक, विल्कुल सही, कुछ सीमा तक अमापनी, तो ठीक है, यहाँ पर option क्या दिया है, D दिया है, A एवं B, तो चुकि यहाँ पर C का तो दिया नहीं है, तो जो हमें सबसे best लगेगा, हम उसका answer लेंगे, तो आपका answer क्या हो जाएगा, option A और B, विकास जो होता है, मात्रात्मक और गुडात्मक दोनों होता है, चलिए आगे बढ़ते हैं, development is limitless, इसका मतलब किया तीसरी विसेशतर क्या है development की, तो जो आपका development है वो limitless है, इसकी कोई सीमा नहीं है, यह असीमित है, हमने starting में ही पढ़ा था कि अपने विकास की कोई सीमा नहीं है, क्योंकि यह सतत चलने वाली प्रक्रिया है, वृद्धी जो होता है, एक सीमा के बाद रुप जाता है, लेकिन जो विकास होता है, वो कभी नहीं रुपता, कब तक नहीं रुपेगा, जब तक आप मृत्य को प्राप्त नहीं कर लेते, तो यह क्या होता है, लिमिट लेस होता है, तो इस चीज को ध्यान रखेगा, तीसरी विसेस्ता हो गई, कि जो विकास होता है, वो लिमिट लेस होता है, अम आपनी असीमित होता है, इस चीज को ध्यान रखेगा, देखिए, यहां से सवाल, देख करिया है तभी तो इसको limitless process कहते हैं आपका development को चलिए आगे बढ़ते हैं question भी लगाते जाए हमारा उद्देश ही है जैसे हम topic को पढ़ा है उस topic से हमारे question कैसे आपके exam में question ऐसे ही बनेंगे बस हलका full का modify होगा बाकि exactly आपको question ऐसे ही मिलेंगे इसके अलाब आपको कुछ भी book या ऐसे other चीज़े देखने की जुरत नहीं है क्योंकि होस्टल वर्डर में आपकी basic question आएंगे चलिए विकास कभी न समाप्थ होने वाली प्रक्रिया है यह विचार किस से सम्मंधित है अंतह सम्मंध का सिध्धान देखिए अंतह सम्मंध का सिध्धान का तो अभी हमने कोई बात ही नहीं किया है क्योंकि विकास कभी न समाप्थ होने वाली प्रक्रिय है इसका मतलब क्या है कि विकास continue चलने वाली प्रोसेस है सदद चलने वाली प्रक्रिय है तो यहां पस अंतर संबंध की बात कैसे आ सकता है नहीं आ सकता है इसलिए क्या हो जाएगा गलत हो जाएगा दूसरा option है निरंतरता का सिध्धान principle of continuity इसका मतलब क्या है? निरंतर मतलब continue चलने वाला तो बिल्कुल विकास जो हमारा क्या है वो continue चलने वाला process है तो option number B क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा तब भी से हम तुरंटिक नहीं लगाएंगे क्योंकि हमा समय मिला है तो हम बाकियो option को भी देखेंगे एक ही करण का सिध्धान बिल्कुल नहीं अभी इसकी बात ही नहीं हुई अन्तर क्रिया का सिध्धान गलाएंगे तो हमारा answer क्या हो जाएगा? B हो जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं इसमें क्या होता है जो development जो होता है वो सिर से विकास की ओर होता है इसे हम क्या कहते हैं सिरस्त विकास का सिध्धान बोलते हैं नाम से इसपस्ट हो रहा है बच्चे का जो विकास होता है वो सिर से पैर की होता है अब आप देख सकते हैं, इसमें सबसे पहले बच्चे के मस्तिस का विकास हो रहा है, फिर ये बच्चे के पैर, हाथ पैर का विकास हो रहा है, फिर ये इस तरह से डेपलम्मेंट होता है, ये तीर का निशान आप देख रहा है न, ये बच्चे के विकास को समझा रहा है, और इसको याद रखिएगा सवाल आते हैं कि इसका अर्थ क्या है तो याद रखिएगा सेफलो कॉडल का मतलब होता है बच्चे का विकास सिर से पैर की ओर होता है चलिए आगे बढ़ते हैं कोश्चन बताईएगा आंसर देखिए अभी हम लोगों ने जस्ट टॉपिक पढ़ा यह सब आपके पूछे वी कोश्चन है इंपोर्टनेंट है आपके टॉपिक से ऐसे ही सवाल बनेंगे विकास का सेफलो काडल से धान्त या सेफलो कैडल से धान्त बताता है कि विकास कैसे आगे बढ़ता है क्या विकास सिर से पैर की ओर आगे बढ़ता है क्या ग्रामेड से सहरी की ओर नहीं ग्रामेड से सहरी की ओर तो बात ही नहीं हुई है यहां बच्चों के सारिक विकास क और होता है हमने image के द्वारा भी से समझा है तो विकास क्या होता है हमेशा सिर से pair की और होता है चलिए अगली जो quality है development की वो क्या है कि development proceeds from general to specific याद रखिएगा विकास हमेशा समानने से विसिस्ट की और होता है पहले आप समान प्रक्रियाओं से गुजरते हैं आप किसी भी चीज को देखेंगे ना तो सबसे पहले उसका general information लेते हैं फिर उसके deep में जाते हैं उसका specific चीजे देखते हैं तो सब विकास भी ऐसी होता है सबसे पहले आपका क्या होगा general होगा उसके बाद आप specific होगा तो याद रखिएगा विकास जो होता है हमेशा समानने से general to specific का मतलब क्या है समानने से विसिस्ट की और होगा विसिस्ट की और होगा विकास हमेशा समानने से विसिस्ट की और होगा यहां से सवार आता है बच्चे का सबसे पहले क्या होता है सीर का विकास होता है फिर धीरे धीरे बाकी अंगों का विकास होता है तो समानने से start हो रहा है न हम क्या होते कोई भी काम हो जैसे माल लीजे, आप यहाप डिजिटल बोर्ट ही देख रहे हैं, तो सबसे पहले इसका आप समान ये सेब देखने हैं, फिर इसकी विसेश्टता की ओर जाते हैं, कि अच्छा ये डिजिटल बोर्ट बना किसका है, इसका उपयोग क्या है, इसके अंदर क्या-क्या फिचर से, तो आप क्या करें, विसेश्ट की ओर जा रहे हैं, तो विसेश्टता को देखने हैं, तो वैसे ही हमारा डेवलमेंट होता है, डेवलमेंट क्या होता है, समानने से विसेश्ट की ओर होता है, जनरल टू स्पेसिफिक होता है, याद रखिएगा, क्योंकि फिर इस जो हम जो बच्चे होते हैं जो हीूमन होते हैं वो कहीं ना कहीं एक दुसरे से कैसे होते हैं अब कैसे अंताक्रिया का फल है हमारे सरीर का जो विकास हो रहा है वो भोजन से हो रहा है और भोजन हमसे किसे मिलता है हमें पौधो से मिलता है और जो पौध है वो क्या हमारे वातावरण कई एक हिस्सा है एक प्रकार है तो विकास पौधो और हम में क्या हो रहा है अंताक्रिया हो रह कि एक विवस्ति धंग से आगे बढ़ता है, एक क्रम से आगे बढ़ता है, तो ये सही है, विकास एक व्यक्तिगत प्रक्रिया है, बिल्कुल हर व्यक्ति का अलग-अलग development होता है, उसके विकास का जो दर होता है, वो भिन-भिन होता है, तो ये भी बिल्कुल सही बात है, कि विकास का क्या है एक व्यक्तिगत प्रक्रिया है विकास विशिष्ट से समानने की ओर होता है तो यह बिल्कुल गलत बात है अभी हमने देखा था कि विकास जो होता है वो समानने से क्या होता है आपका विशिष्ट की ओर होता है समानने से विशिष्ट की ओर चिक, विकास क्या होता है, हम इसा समाने से विसिष्ट क्यों रहता है, जस्ट हमने देखा है, तो आंसर क्या हो जाएगा, आपका, आंसर D हो जाएगा, क्योंकि इन होने पूछा है, कि सत्य नहीं है, तो ये गलत हो जाएगा, देखिए, कैसे, एकदम बारिकी से, हम क्या होते एकदम easy, लेकिन exam में थोड़ा सा doubt होता है, इन सब को देखते चलिएगा, चलिए, छटवा जो है, वो क्या है, कि development process by, मतलब वो sequence को बता रहा है, कि जो आपका development होता है, वो एक sequence में चलता है, एक बच्चों का development बता रहा है, तो एक बच्चे का development कैसे होगा, एक क्रम में चले वो क्या होता है, सिसु अवस्था में होता है, माता के गर्व में बच्चा कितने दिन तक होता है, 280 दिन तक होता है, उसके बाद बच्चा सिसु होता है, माता के गर्व से बाहर आता है, तो यह क्या है, इसकी जन्म की अवस्था है, फिर बच्चा क्या होता है, सिसु अवस आवस्था में आता है, फिर थोड़ा सा और बुढ़ा होता है, फिर ये बहुत ज्यादा एजेट हो जाता है, तो क्या हो रही है, विकास एक क्रम में चल रही है, एक निश्चित क्रम में आगे बढ़ रही है, तो याद रखिएगा विकास जो होता है हम इसे एक सिक्वेंस मे चलता है, देखिए, परिपक्वता का संबंध है, बिल्कूल, आप परिपक्वता कब होगे, जब आपका development होगा, जब आपका विकास होगा, तो answer क्या होगा, विकास, option number 1, चलिए, आगे बढ़ते हैं, जो stages of development, हमारे development के क्या-क्य stages हैं, देखिए, development में अवस्थाओं की बात करे थी, यह वही अवस्था है, development भी जो है, वो कई अवस्थाओं से होकर गुजरता है, यह आप sequence देख रहे थे न, यहाँ से, यह सारी चीजे क्या हैं, आपके अवस्थाओं को दर्सार है, यह क्या है आपके अवस्थाओं को दर्सार है, तो यह अवस्था हैं, सबसे पहले बच्चा क्या होता है, माता की गर्व में होता है, इसलिए इसे गर्भा अवस्था कहते हैं, फिर बच्चा मा के गर्व से बाहर आता है, तो हम इसे सिसु अवस्था कहते हैं, फिर बच्चा थोड़ वो हो गया पूर बाल्य वस्था ठीक इसके बाद बच्चा किसोरा वस्था में आता है फिर थोड़ा सा और बढ़ता है फिर वो युवा वस्था में आता है युवा वस्था के बाद बच्चा प्रोरा वस्था में आता है फिर वृद्धा वस्था की और प्रवेस करता है और हम देखेंगे आगे की कख्षा में कि जो हमारा डवलम्मेंट होता है उसकी कौन-कौन से स्टेजेस हो से हैं तो हम मिलते हैं डवलम्मेंट के स्टेजेस के साथ आज लिए इतना ही थैंक यू अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविशे को साकार करना तो जुड़िए कॉम्पिटिशन कम्यूनिटी के साथ आज ही हमारे वेब साइट के कैरियर पेच पर विजिट करें अथ्वा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिये गए लिंक प अजा है